Diwali का मौका है। आत्मनिर्भर भारत के तहत वोकल फॉर लोकल कैंपेन एक बार फिर से जोर शोर से चलाया जा रहा है। इस कैंपेन का वीडियो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सोशल मीडिया हैंडल से खुद उन्होंने अपलोड किया है। लेकिन इसमें सबसे इंटरेस्टिंग बात इस बार ये है कि इस वोकल फॉर लोकल कैंपेन की फेस है अनुपमा। anupama serial के अनुपमा यानी कि रूपाली गांगुली। अब प्रधानमंत्री मोदी के इस वोकल फॉर लोकल कैंपेन की या फिर कहें कि आत्मनिर्भर भारत के इस बड़े कैंपेन की फेस इस बार अनुपमा क्यों है, ये सिर्फ एक रैंडम चॉइस नहीं है, बल्कि बहुत ही सोची समझी एक स्ट्रैटेजी है। उसके कई रीजंस हैं, जिसमें से मेनली तीन रीजन है जो कि सबसे जो प्रमुख वजह मानी जा सकती है। सबसे पहला ये कि अनुपमा आज की तारीख में, आज की डेट में इंडियन हाउस होल्ड में सबसे पॉपुलर फेस है। भारत की महिला, ना सिर्फ भारत की महिलाएँ बल्कि इसकी व्यूअरशिप जो है यूथ में भी बहुत ज्यादा है। पिछले दो ढाई साल से ये सीरियल जो है लगातार टीआरपी की रेस में नंबर वन रहा है और अभी कुछ वक्त से नंबर तीन में यानी कि जो टॉप थ्री सीरियल्स होते हैं उसमें इसकी पोजीशन बरकरार है। सेकेंड रीजन ये है कि anupama serial को वोकल फॉर लोकल का फेस ऑफिशियली बनाए जाने से पहले anupama serial में खुद इस वोकल फॉर लोकल को लेकर आवाज उठाई गई थी। वो दो साल पहले हुआ था। 2021 में दिवाली का एक एपिसोड था anupama serial का, जिसमें कि रूपाली गांगुली यानी कि अनुपमा दिए की शॉपिंग करते हुए दिखाई दे रही है और एक महिला है जो कि एक गरीब महिला जो कि दिए बेच रही है उसके साथ बार्गेनिंग कर रही है और वो उससे पांच रुपए दस रुपए कम करने को बोल रही है और वहीं पे अनुपमा आती है और उस महिला को समझाती है कि कैसे जो गरीब बड़ी मुश्किल से अपना गुजारा करता है, किसी तरह से ये दिए बेचकर थोड़े बहुत पैसे कमाना चाहता है, उससे बार्गेनिंग नहीं करनी चाहिए, गरीबों के साथ बार्गेनिंग नहीं करनी चाहिए, उससे ज्यादा से ज्यादा लोग दस रुपए ज्यादा बचा लेंगे, बीस रुपए बचा लेंगे। तो ये कैंपेन काफी हिट हुआ था। ये कैंपेन यानी कि इस एपिसोड का जो ये क्लिप था ये काफी हिट हुआ था और जब भी कोई फेस्टिवल आता है उसमें ये क्लिप और वीडियो व्हाट्सएप पे और सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा वायरल हो जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से इस कैंपेन का फेस बनने से पहले सीरियल में, anupama serial में इस कैंपेन पे खुद बहुत जोर दिया गया था और उसको लेकर जो है वोकल फॉर लोकल यानी कि लोकल प्रोडक्ट्स को लेकर, गरीबों के बनाए हुए प्रोडक्ट्स को लेकर काफी अवेयरनेस भी हुई थी। तीसरा जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रीजन है वो है anupama serial का गुजराती बैकग्राउंड। सबको पता है कि गुजरात जो है वो हमारे देश का मैन्युफैक्चरिंग हब है। वहां पे जो छोटी से छोटी इंडस्ट्री से लेकर बड़ी पेट्रोकेमिकल्स, फार्मा हर तरह की इंडस्ट्री है और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में गुजरात जो है वो लीड कर रहा है। इंडिया में लोकल जो इंडस्ट्री है, जो लोकल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, सबसे ज्यादा अगर किसी स्टेट में उसे बढ़ावा दिया गया है तो वो है गुजरात। और ये एक तरह से सिंबोलिज्म भी है, एक तरह से बहुत ही रिलेटेबल है कि उसी बैकग्राउंड की, गुजराती बैकग्राउंड की एक लेडी, एक character Anupama vocal for local को इंडोर्स कर रही है। जब से ये प्रधानमंत्री मोदी के हैंडल से और दूसरे सोशल मीडिया हैंडल से अपलोड किया गया है और उसे ट्वीट किया गया है, इंस्टा पे अपलोड किया गया है, ये काफी पसंद भी आ रहा है लोगों को, बहुत ज्यादा वायरल हो रहा है। और जिस जिस तरह से अनुपमा की पॉपुलैरिटी है, जिस तरह से पास्ट में उनके वोकल फॉर लोकल कैंपेन को लोगों ने इतना पसंद किया था, तो उम्मीद है कि इस बार भी उनके वोकल फॉर लोकल कैंपेन का बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा और हमारे देश के लोग जरूर इससे कुछ ना कुछ नई बात सीखेंगे और फ्यूचर में अगले कुछ सालों में इसे लेकर लोगों में बहुत ज्यादा और अवेयरनेस आएगी और लोग भले ही दो चार रुपए या दस रुपए ज्यादा देने पड़े, लेकिन लोकल जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उससे ही खरीदेंगे।